हेलो फ्रेंड्स, सिविल स्टेप के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है अविनाश अग्रवाल और यह जिज्ञासा वीडियो सीरीज का एक नया वीडियो। जिज्ञासा हमारी daily current affairs based MCQ series है, जिसके माध्यम से आपके सामने ऐसे क्वेश्चंस ला रहे हैं जो UPSC Prelims 2021 के अंदर आपको पूछे जा सकते हैं। Hindu, Mint, PIB, Indian Express, PRS, Business Standard ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट सोर्सेज के अंदर से हम UPSC रेलेवेंट आर्टिकल्स चुनते हैं और उन चुने हुए आर्टिकल्स में से क्वेश्चन बना के आपके लिए ला रहे हैं। आपको जिज्ञासा डेली बेसिस पे देखनी चाहिए। न्यूज़ पेपर के पांच इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पांच नए क्वेश्चन के माध्यम से आपको सिखा दिए जाते हैं, सॉल्व करवा दिए जाते हैं, नोट्स बनवा दिए जाते हैं, सो that कि एग्जाम में जो सवाल Current Affairs के आने वाले हैं उन सवालों को आप बढ़िया ढंग से टैकल कर सकें। Fifteenth October की जिज्ञासा है, पीछे की जिज्ञासा एज वेल एज आगे की सारी जिज्ञासा आपको देखनी चाहिए। मात्र 20-25 मिनट का आपका इन्वेस्टमेंट और बहुत सारी नई नई चीजें आपको सिखा दी जाती है। Stay home, stay safe, stay online. आप अपना, अपने फैमिली, अपने कम्युनिटी सबका ख्याल रखिए, कोरोना को स्प्रेड मत करिए। जो भी तैयारी करनी है घर बैठे करिए, ऑनलाइन करिए, सिविल स्टेप के साथ करिए, क्योंकि हमने हमारे यूट्यूब चैनल पर आपकी तैयारी के लिए कई सारे फ्री इनिशिएटिव्स को लॉन्च कर रखा है। आपको आने वाले हफ्ते से यानी कि मंडे से 10 AM पे आपको एक जीएस कॉन्सेप्ट्स का एमसीक्यूज वीडियो मिलेगा जिसमें आपको पांच एमसीक्यूज करवाए जाएंगे। 2 PM पे आपको Current Affairs का वीडियो मिलेगा जिसमें आपको पांच एमसीक्यूज करवाए जाएंगे। 5 PM पे आपको मेंस आंसर राइटिंग का एक वीडियो मिलेगा जिसके अंदर एक मेंस का क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाकर दिखाया जाएगा कि मेंस के आंसर्स को कैसे अप्रोच करना चाहिए। बहुत अच्छा अपग्रेडेशन हम जिज्ञासा के अंदर करने वाले हैं दोस्तों। जो हमारी जिज्ञासा है अब वो रादर देन कि मैं सारी बनाऊं, फैकल्टी सारी मिलकर बनाने वाली है। तो जो सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट है, जैसे निशांत सर ज्योग्राफी एनवायरनमेंट के सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट है, वो एक ऐसी जिज्ञासा बना के लाएंगे मंडे को आपके सामने कि वो सारी ज्योग्राफी का जो एक हफ्ते का ज्योग्राफी की इंपॉर्टेंट न्यूज है वो सारी कवर कर लेंगे। एनवायरनमेंट की जिज्ञासा में वो एक हफ्ते का पूरा एनवायरनमेंट कवर करवाएंगे। उसी प्रकार से एक हफ्ते की पूरी इकोनॉमी में जो है वेडनेसडे को आपको सिखा दिया करूंगा। एक हफ्ते की पूरी हिस्ट्री आपको विशाल सर बता देंगे। एक हफ्ते की पूरी पॉलिटी कुलदीप सर बता देंगे, साइंस कुलदीप सर बता देंगे। यानी कि आपका Current Affairs पूरा का पूरा जैसे अब कवर हो रहा है वैसे कवर होने वाला है, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट के साथ कवर होने वाला है, बढ़िया ढंग से कवर होने वाला है और सब्जेक्ट वाइज कवर होने वाला है। तो सारी चीजें बहुत ही अच्छे से चलेगी। तो मंडे ज्योग्राफी डे आप मान लीजिए कि जीएस कॉन्सेप्ट्स के एमसीक्यूज ज्योग्राफी के करने, फिर Current Affairs ज्योग्राफी का करना है, मेंस राइटिंग ज्योग्राफी की करनी है। तो आप मंडे ज्योग्राफी डे बना दीजिए, ट्यूसडे एनवायरनमेंट डे बना दीजिए, वेडनेसडे इकोनॉमी डे बना दीजिए, थर्सडे हिस्ट्री डे बना दीजिए। इस प्रकार से आपको सारी सारी चीजों को कर लेना चाहिए। टाइम टेबल जो आपका है उसको आपको हमारे इस सेशंस के साथ जोड़ लेना चाहिए और बड़े शानदार ढंग से सारी सारी चीजों को करना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन जरूर ऑन रखें और सारे सारे वीडियोस का जरूर फायदा उठाएं। आपको लिए, आपकी तैयारी के लिए हमने एक mains comprehensive crash course launch करा है दोस्तों, जितने के अंदर जो है मतलब टेस्ट सीरीज ना मिले प्रीलिम्स की, उतने से कम के अंदर हमने मेंस का क्रैश कोर्स आपको दे रहे हैं। 130 हाई क्वालिटी लेक्चर्स, हर लेक्चर के साथ नोट्स, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, तेरह टेस्ट, सात सेक्शनल, चार फुल लेंथ, दो एसे, राइट। सारी सारी चीजें हम आपको इस क्रैश कोर्स के अंदर देने लग रहे हैं दोस्तों। पूरा पूरा बारह अक्टूबर से लेक्चर देना हमने शुरू कर दिया है और स्टूडेंट्स को बहुत ही ज्यादा मजा आने लग रहा है पढ़ने के अंदर। अगर आप नहीं जुड़े हुए हैं तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आपको जुड़ना चाहिए और बेहद कम समय के अंदर, दो महीने विदिन के अंदर आप बहुत सारा कंटेंट तैयार कर लेंगे मेंस के अंदर जो आपको इस साल काम आएगा। और भगवान ना करे फॉर एनी रीजन आपका रिजल्ट नहीं आया तो अगले साल की मेंस की तैयारी अभी से करके रखनी है, ताकि अगले साल प्रीलिम होते ही अगले दिन से आंसर राइटिंग के अंदर जुट जाएं और रैंक वन निकालने की तैयारी करें। वो सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए इस सुंदर कोर्स को लॉन्च किया है। साढ़े आठ हजार पे भी आपको दस परसेंट डिस्काउंट है और आप पुराने स्टूडेंट है तो और भी ज्यादा डिस्काउंट दीपक सर ने दे रखे हैं। बहुत ही शानदार प्यारा कोर्स है। आप देख सकते हैं कि Hena as well as Krishna, Satish, Kunal, Trishank को बहुत मजे में तैयारी करने में मिल रही है और आप लोगों को भी इसी मजे में तैयारी करनी चाहिए। Courses dot civil step dot com पे जाइए, eight one four six two zero seven two four one पे कॉल करिए, hello at the rate civil step dot com पे मेल डालिए, इसके अंदर एनरोल करिए और बहुत ही शानदार ढंग से अपनी तैयारी को आगे लेकर चलिए। एक Current Affairs की टेस्ट सीरीज भी हमारी है जो PARISHRAM टेस्ट सीरीज है, जिसके अंदर पूरा Current Affairs हम कवर करवाने लग रहे हैं। तो PARISHRAM प्लस जिज्ञासा यानी कि more than sufficient current affairs और प्रीलिम्स हो जाएगा। छब्बीस टेस्ट आपको दिए जाने लग रहे हैं मई 2020 से मई 2021 तक का पूरा Current Affairs को कवर इस टेस्ट सीरीज के अंदर कवर करवाया जाने लग रहा है। आपको जुड़ना चाहिए, बहुत ही ज्यादा मजा आपको आने वाला है। दीपक सर ने आप लोगों को डेमो के हिसाब से एक फ्री कोर्स बना रखा है जो कि हमारे वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। उस फ्री कोर्स के अंदर एक पूरा टेस्ट भी सर ने शायद जो है फ्री में आपके लिए रख रखा है। आपको जाके उस फ्री कोर्स के अंदर देखना जरूर चाहिए कि कितने मजे के अंदर आपको सारी चीजें दी जाने लग रही है। जिज्ञासा के अंदर पूछे गए होमवर्क के कुछ स्टूडेंट्स रेगुलर जवाब दे रहे हैं। Rohan Jagtap, Govind Chaudhary, Suraj Dubey, Mansi Nagar, Ravinder Singh, Janaki Jala, be happy and lucky. आप लोग ने सबने अच्छे अच्छे आंसर्स दिए हैं। आज भी कुछ होमवर्क के क्वेश्चंस दूंगा, आंसर जरूर करिएगा। आज के पांच टॉपिक आपके सामने रख दिए हैं। पहला question regarding international solar alliance, जो कि एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ग्रुपिंग है, एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन अपने आप में है। इसी के बारे में आपको चार बड़े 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 स्टेटमेंट बनाकर दिए और आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। ISA is perceived as a key organization working towards the 2030 Sustainable Development Goal and objectives of Paris Agreement on Climate Change. Generic प्रकार का स्टेटमेंट है, क्या ये स्टेटमेंट सही है नहीं है आप डिसाइड करिए। ISA confers Visvesvaraya Award recognizing countries with maximum floating solar capacity. Objective factual प्रकार का स्टेटमेंट है, डिसाइड करिए सही है कि नहीं है। ISA aims to develop a roadmap for mobilization of US dollar 1 trillion by 2030. Factual statement है, 1 ट्रिलियन 2030 तक इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा है, 2025 तक करने की कोशिश कर रहा है, सोच के बताइए। ISA Cares is an initiative dedicated to deployment of solar energy in healthcare sector in LDC of ISA members. Factual statement है, करंट से जुड़ा हुआ स्टेटमेंट है, सोच के आपको बताना कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। अब दोस्तों इसके अंदर इंपॉर्टेंट लर्निंग क्या है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर से खोद खोद के डिटेल हमने निकाल कर एक क्वेश्चन बना के आपके सामने रखा है। कॉमन टॉपिक है आईएसए, लेकिन बड़ा क्वेश्चन है, डिटेल्ड क्वेश्चन है, लेंदी क्वेश्चन है, टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है, जो कि एग्जामिनर आपको पूछ सकता है एग्जाम के अंदर। इस प्रकार से आपको तैयारी करनी है कि कॉमन टॉपिक की पूरी जानकारी आपके पास रहनी चाहिए ताकि डिफिकल्ट क्वेश्चन को भी आप टैकल कर पाएं। जो भी आपका आंसर है लॉक करेंगे। Answer to this question is D. चारों चारों स्टेटमेंट जो है वो बराबर है। इंडिया एंड फ्रांस को हाल फिलहाल में री इलेक्ट करा गया है as president and co president of ISA at the third assembly of ISA.
इसीलिए आईएसए न्यूज में चला, इसीलिए आईएसए के बारे में वापस से रिवीजन कर रहे हैं, वापस से बात कर रहे हैं। ये लॉन्च करा गया था 2015 के अंदर on the sidelines of COP 21 by prime minister of India and president of France. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जो भी कॉमन चैलेंजेस है related to the deployment of solar energy, scaling up of solar energy, वो पूरी दुनिया की कंट्रीज साथ में मिलकर आए, साथ में मिलकर काम करें, कोलैबोरेटिवली काम करें, ताकि आर एन डी अच्छी हो सके, ताकि डिप्लॉयमेंट बड़े लेवल के ऊपर हो सके, ताकि स्केल अप करा जा सके और ताकि जो हमारा कार्बन फुटप्रिंट है उसे हम रिड्यूस कर सकते हैं। तो जॉइंट एफर्ट हर चीज के अंदर है, फाइनेंस के अंदर, टेक्नोलॉजी के अंदर, डिप्लॉयमेंट के अंदर, हर चीज के अंदर हम जॉइंट एफर्ट लेकर काम करने लग रहे हैं ताकि 2030 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करा जा सके, जो पेरिस अग्रीमेंट के ऑब्जेक्टिव्स है उन्हें अचीव करा जा सके। कई सारे प्रोग्राम इसके अंदर हमने लॉन्च कर रखे हैं। फाइव बिलियन डॉलर की रोबस्ट पाइपलाइन बनने लग रही है, राइट, ताकि सोलार एनर्जी एप्लीकेशंस को अलग-अलग एरियाज के अंदर अलग-अलग फंक्शनैलिटीज के अंदर डिप्लॉय करा जा सके। डिमांड काफी सारी है, अलग-अलग कंट्रीज के अंदर काफी सारे प्रोजेक्ट्स चलने लग रहे हैं, राइट। वर्ल्ड बैंक मोबिलाइज करने लग रही है, फाइनेंस फैसिलिटी तैयार करी गई है, sustainable renewables risk mitigation initiative जो मोबिलाइज कर रहा है 18 billion euro private investment in more than 10 gigawatts of solar projects. तो आपको क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है दोस्तों कि sustainable renewable risk mitigation initiative कौन सी एजेंसी का है, उसमें आपको मालूम रहना चाहिए कि ये वर्ल्ड बैंक का इनिशिएटिव है। पूरा पूरा डिटेल आपको सारी चीजों के बारे में यहाँ पर दे रखा है। विश्वेश्वरैया अवार्ड के बारे में बता देना चाहता हूं दोस्तों कि जो मैक्सिमम फ्लोटिंग सोलार कैपेसिटी जिस रीजन के अंदर है उसके अंदर विश्वेश्वरैया अवार्ड दिया जाता है। वन ट्रिलियन डॉलर मोबिलाइज करने की बात है 2030 तक। मोदी जी ने बोले तो one sun one world one grid बनाना है, उसके ऊपर काम करा जाने लग रहा है। ग्लोबल पैंडेमिक को ध्यान में रखते हुए इस अलायंस ने आईएसए केयर्स एक इनिशिएटिव प्रकार का जो लॉन्च करा है ताकि हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर सोलार एनर्जी को डिप्लॉय करा जा सके एलडीसी एसआईडीएस के अंदर, स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स के अंदर, क्योंकि वहां एरियाज के अंदर अगर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो वहां की हेल्थ केयर फैसिलिटी जो है काफी ज्यादा अंडर परफॉर्म करेगी, सब ऑप्टिमल परफॉर्मेंस देगी। और वही फैसिलिटी के ऊपर अगर हम सोलार पैनल बिठा दें और उस फैसिलिटी के अंदर इलेक्ट्रिसिटी आ जाए तो बढ़िया ढंग से वहां पर काम हो पाएगा। तो ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए बढ़िया बढ़िया इनिशिएटिव आपने देख रहे हैं कि लिए गए हैं। पूरा डिटेल इस वैल्यू एडेड नोट के अंदर दिया है। इस शानदार लिंक को कवर करते हुए आपको क्वेश्चन वापस से दिखाना चाहूंगा। पहला स्टेटमेंट सही है, विश्वेश्वरैया अवार्ड सही है, वन ट्रिलियन डॉलर सही है, आईएसए केयर सही है, and therefore the right answer to this question is D. अगर आपने कुछ नया सीखा है, कुछ नया लर्न करा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। इसी चीज को मेंस फॉर्डर में आपको दिया है। सिविल स्टेप आपके साथ प्री प्लस मेंस हर लेवल पे साथ में चलने वाला है। आपको रैंक क्लियर करवाकर ही हम आपको छोड़ने वाले हैं। इसीलिए हर जिज्ञासा के अंदर मेंस फॉर्डर आपको दिया जाता है। PARISHRAM Test Series के अंदर 100 में से 30 क्वेश्चंस के अंदर आपको मेंस फॉर्डर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि प्री की तैयारी करते करते, Current Affairs की तैयारी करते करते हमारे को ऐसी चीजें इकट्ठा कर लेनी है जो मेंस का पेपर भरने के अंदर, मेंस का ऐसे भरने के अंदर आपको काम आने वाली है, इंटरव्यू के अंदर बोलने के लिए आपको काम आने वाली है। तो इस मेंस फॉर्डर को आपको प्रिंट करके जो है जीएस टू की फाइल के अंदर लगा के रखना चाहिए। आईएसए के ऊपर क्वेश्चन बना तो ये मेंस ऑर्डर आपको अच्छे नंबर खिंचवा कर देगा एग्जाम के अंदर, ये हमारा वादा है आपको। Moving ahead to question number two.
Mission innovation renewable and clean hydrogen challenge के बारे में बात करनी है। दो स्टेटमेंट दिए, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। वापस से आपको पूछा यह जा रहा है कि इसे कब लॉन्च करा गया था, कब अनाउंस करा गया था। तो कॉप 21 ऑफ यूएन ट्रिपल सी जब हुआ था उसमें अनाउंस करा गया था। आपको सोच के बताना है। इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि एक्सेलरेट कर सके global clean energy innovation but doubling the participating governments clean energy R and D investment over five years. तो डबलिंग करना है आर एन डी इन्वेस्टमेंट को ओवर फाइव ईयर्स, ये फैक्चुअल डेटा है। जिसे लॉन्च कब करा गया था? कॉप 21 में लॉन्च करा गया था, फैक्चुअल डेटा है। तो इस mission innovation renewable clean hydrogen challenge के बारे में दो फैक्चुअल स्टेटमेंट्स दिए हैं, सोच समझ के आपको बताना है कि सही आंसर क्या है। जो भी आपका आंसर है लॉक करेंगे दोस्तों, आंसर आपके सामने रख रहा हूं। Answer to this question is C. यहाँ पर दोनों दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है, आप देख सकते हैं पूरा डिटेल आपको यहाँ पर दे रखा है regarding this coalition, regarding this mission innovation. ये 24 कंट्रीज एंड यूरोपियन यूनियन का ये जो है कॉप 21 के अंदर स्टार्ट करा गया मिशन है। इस मिशन का ऑब्जेक्टिव आपको बता दिया है कि पांच साल के अंदर आर एन डी स्पेंडिंग जो है उसको हमारे को डबल करनी है। एट इनोवेशन चैलेंजेस है इस मिशन के अंदर और उन इनोवेशन का चैलेंज का इनोवेशन चैलेंजेस का ऑब्जेक्टिव ये है कि जो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट है, जो प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन है, उसे हम इंक्रीज करना चाहते हैं। कौन से कौन से क्षेत्रों के अंदर इंक्रीज करना चाहते हैं उसके बारे में आप देख सकते हैं। रिन्यूएबल एंड क्लीन हाइड्रोजन के अंदर हम काम कर रहे हैं, इंडिया पार्टिसिपेट करने लग रहा है इस चैलेंज के अंदर, right. Making hydrogen, sharing hydrogen, using hydrogen, cross cutting issue, सारी चीजें के बारे में बात करी जा रही है। अब इसी पॉइंट के ऊपर दोस्तों मेरे दिमाग में ना एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मेन्स ओरिएंटेड क्वेश्चन आ रहा है कि हाइड्रोजन की यूटिलाइजेशन एज एनर्जी के बीच में के जो उसका पोटेंशियल क्या है वो तो हम जानते हैं कि अच्छा पोटेंशियल है, लेकिन हाइड्रोजन के यूटिलाइजेशन के अंदर आज के दिन क्या पांच प्रॉब्लम्स है कि क्यों हाइड्रोजन को हम नहीं यूज कर पाने लग रहे हैं एज अ क्लीन फ्यूल, उसके क्या पांच रीजंस है वो बता दीजिए। और इसी हाइड्रोजन को डेवलप करने के, डिप्लॉय करने के लिए एज अ रिन्यूएबल एनर्जी क्या स्टेप लिए जाने लग रहे हैं भारत सरकार द्वारा, दुनिया द्वारा, ये आप बता दीजिए। ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है, फ्यूचरिस्टिक क्वेश्चन है, क्योंकि दोस्तों जिस दिन ये हाइड्रोजन एक एनर्जी के फॉर्म के अंदर यूज होना शुरू हो गया और एनर्जी के हिसाब से ये प्रोड्यूस होना शुरू हो गया दोस्तों, दुनिया भर के जितने भी एनर्जी के प्रॉब्लम्स है ना वो काफी ज्यादा कम हो जाने वाले हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है जो आपके लाइफ टाइम के अंदर डिप्लॉय होएगी। और इसी टेक्नोलॉजी के बारे में पांच पांच पॉइंट निकालिए कि आज इसके अंदर डिफिकल्टी क्या है, आज उस डिफिकल्टी को कैसे टैकल करा जाने लग रहा है। एग्जाम के अंदर आपको ये सारी चीजें पूछी जा सकती है। बहुत अच्छा डिटेल इस वैल्यू एडेड नोट के अंदर प्रोवाइड करा गया है। जो आपके मिशन इनोवेशन के अंतर्गत आठ चैलेंजेस है वो चैलेंजेस बता रखे हैं, आपको ये सारे चैलेंजेस याद करने हैं, क्योंकि UPSC एग्जाम के अंदर आपको क्या पूछेंगे, मिशन इनोवेशन के अंदर बताइए कौन से चैलेंज है, छह चैलेंज लिख देंगे और वो छह में से कौन सा है कौन सा नहीं है सोचने के अंदर जो है बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा अगर याद करा हुआ नहीं है, अगर दिमाग में बैठा हुआ नहीं है। तो सारे सारे चैलेंजेस को अपने दिमाग में बिठा लीजिए। एग्जाम के अंदर UPSC के प्रीलिम्स के अंदर आपको यही क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है। उम्मीद करता हूं कि आप इंपॉर्टेंट समझ रहे हैं। पीआईबी के शानदार आर्टिकल के बेसिस के ऊपर क्वेश्चन बना के आपके सामने रखा था। कॉप 21 सही है, डबलिंग फाइव ईयर सही है, and therefore the right answer to this question is C. और जो मैंने आपको मेंस ओरिएंटेड फ्यूचरिस्टिक प्रकार का क्वेश्चन पूछा है उसका आप कमेंट करके जवाब जरूर दीजिएगा। Moving ahead to question number three.
ग्रैंड स्लैम टॉल बॉय क्या है ये? Computer malware, war weapon, crypto currency, GM crops. जो भी आपका आंसर है तुरंत कमेंट करिए, मालूम होना चाहिए Current Affairs के अंदर टॉल बॉय टॉल बॉय बहुत ज्यादा चला है। इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आर्टिकल छपे टॉल बॉय के ऊपर। तो जो भी ये है बता दीजिए आंसर क्या है। इस आंसर है, यहाँ पर आंसर बन जाते हैं दोस्तों वॉर वेपन है ये। वर्ल्ड वॉर टू एरा का एक अर्थक्वेक बॉम्ब जो एक्सप्लोड हुआ है पोलैंड के वाटर्स के अंदर, राइट। उसी संदर्भ के अंदर बात हो रही है टॉल बॉय के बारे में। तो पोलैंड जो है वो अपने एरियाज के अंदर से एक्सप्लोजिव्स को हटाने लग रहा है, ढूंढ ढूंढ के खत्म करने लग रहा है, जो कि वर्ल्ड वॉर टू के अंदर उनके ऊपर गिराए गए थे। कई एक्सप्लोजिव उनके अंदर से जो है ब्लास्ट नहीं हुए थे, एक्सप्लोड नहीं हुए थे, अब उन्हें ढूंढ के डिफ्यूज करके खत्म करा जाने लग रहा है, राइट। उन्होंने न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करी थी British nuclear weapon tall boy remotely through a process in which special explosive charges are used. तो ये टॉल बॉय उस संदर्भ के अंदर न्यूज में था। तो ये बेसिक चीजें हैं, ये मैंने आपको बता दी है। बहुत ज्यादा डिटेल आपके साथ डिस्कस करना जरूरी नहीं समझता हूं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। आपको मालूम होना चाहिए टॉल बॉय क्या है, आपको मालूम होना चाहिए ग्रैंड स्लैम क्या है। It was the second largest bomb used by British forces during the war after 22,000 pound Grand Slam munition which was also dropped on German targets. तो ये टॉल बॉय, ग्रैंड स्लैम, ये सब वॉर बॉम्ब्स हैं, इनके नाम आपके सामने रख दिए, आप देख लीजिए, Grand Slam, tall boy as well as H C bomb and so on and so forth. तो उम्मीद करता हूं कि ये जो big bombs of world war two है, ये टर्म्स न्यूज में चलते रहते हैं, कोई बहुत खुश होने वाली बात नहीं है, कोई बहुत सेलिब्रेट करने वाली बात नहीं है, लेकिन नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। Answer to this question is B. Moving ahead to question number four. TRIFED करके दोस्तों एजेंसी है जो कि कई बार न्यूज में देखने को मिलती है। इसी ट्राइफेड के बारे में दो स्टेटमेंट दिए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्या ये करेक्ट है? आप डिसाइड करिए। ये एक multi state cooperative societies act 1984 के अंतर्गत सेटअप करी गई बॉडी है, क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? ये आपको डिसाइड करना है। इसका ऑब्जेक्टिव है प्रमोट करना socio economic development of tribal people in the country by way of marketing development of the tribal products. तो ये मार्केटिंग इधर लिखा है, ये मार्केटिंग इधर लिखा है, ये ट्राइबल इधर लिखा है, ये ट्राइबल इधर लिखा है, तो ऑब्वियस ही बात है कि सेकंड स्टेटमेंट गलत नहीं है, राइट। तो आप चुन लीजिए, आंसर आपका जो है ए हो सकता है या फिर आपका आंसर जो है डी हो सकता है, क्योंकि सेकंड स्टेटमेंट तो नहीं गलत है, लॉजिक प्रकार का लगने लग रहा है, राइट, बहुत ऑब्वियस लगने लग रहा है। तो जो भी आपका आंसर है सोच समझ के चुनना है आपको कि स्टैट्यूटरी बॉडी है या नहीं है। तो कई बार एडुकेटेड गेस एग्जाम में लेने पड़ते हैं दोस्तों, दो ऑप्शन के अंदर से एक चुनना पड़ता है, कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है, तो कुछ ना कुछ करिए, सही आंसर चुनिए। आंसर इस क्वेश्चन का है डी। दोनों दोनों स्टेटमेंट जो है वो नॉट इनकरेक्ट है, यानी कि दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है। ट्राइफेड के बारे में क्यों बात होने लग रही है? क्योंकि team TRIFED wins virtual edition of national awards for excellence in PSU for investment in startups. तो ट्राइफेड बहुत अच्छा काम कर रही है, स्टार्टअप्स के लिए काम कर रही है, टेक्नोलॉजी यूज करके काम कर रही है, ट्राइबल एम्पावरमेंट के लिए काम करने लग रही है, नेशनल लेवल के ऊपर वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी के साथ मिलकर काम करने लग रही है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को बनवा कर काम करने लग रही है, जिसकी वजह से हमारे ट्राइबल जो कि वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी में आते हैं उनके अंदर पॉवर्टी रिडक्शन होने लग रहा है, हंगर रिडक्शन होने लग रहा है, उनके सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के अंदर सुधार आने लग रहा है, उनका मार्केट एक्सेस बढ़ने लग रहा है, वो डिग्निटी के साथ अपने प्रोडक्ट्स डेवलप करके मार्केट कर पाने लग रहे हैं। तो बहुत ही प्यारा और सुंदर काम ट्राइफेड करने लग रही है और उस बहुत ही प्यारे और सुंदर काम के लिए ट्राइफेड को अवार्ड अगर मिलने लग रहा है तो उस अवार्ड को सेलिब्रेट करना चाहिए। ट्राइफेड को हमने अगस्त 1987 में इस्टेब्लिश करवाए थे under multi state cooperative societies act 1984। ये एक नेशनल लेवल की कोऑपरेटिव बॉडी है। पहले ये कोई भी मिनिस्ट्री में काम करा करती थी, तो ये ministry of welfare under the administrative control of the then ministry of welfare के अंदर ये काम करा करती थी। अब ये मोटा के अंदर काम करती है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंदर ये काम करती है। मार्केटिंग डेवलपमेंट के अंदर ये हेल्प करती है, ट्राइबल प्रोडक्ट्स को मार्केट एक्सेस दिलवाने की कोशिश करती है, ट्राइबल्स के जो प्रोडक्ट्स है उनके अंदर वैल्यू एडिशन करवा कर देने की कोशिश करती है। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है वो भी आपको बता दिया है, इसकी एक्टिविटीज क्या है और सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस डेवलपमेंट, उसकी रिटेल मार्केटिंग, सारी चीजों पे काम करना। ये सारी चीजें मैंने आपको दिल से समझा दी है। इस शानदार लिंक के बेसिस के ऊपर क्वेश्चन बना के आपके सामने रखा था। आप देख सकते हैं कि स्टैट्यूटरी बॉडी सही है, multi state cooperative societies act सही है एंड सेकंड स्टेटमेंट सही है and therefore the answer to this question is D. इसी पॉइंट के ऊपर दोस्तों आपको एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए सात स्टेप भारत सरकार ने कौन से उठा रखे हैं, वो स्टेप्स को आप तुरंत कमेंट करके बता दीजिए। बहुत अच्छे से आपको याद होना चाहिए कि क्या सात स्टेप उठाए गए हैं, कि जीएस वन में क्वेश्चन आए, जीएस टू में क्वेश्चन आए, कोई भी लेवल पे क्वेश्चन आए रिलेटेड टू ट्राइबल, तो आपको सोचना नहीं पड़ना चाहिए कि सात स्टेप क्या ले रखे हैं भारत सरकार ने इनके डेवलपमेंट के लिए, आपको सोच के बता देना है, जल्दी जल्दी बताना है। Moving ahead to question number five. दो स्टेटमेंट दिए हैं regarding special rhino task force और आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। ये इनिशिएटिव है world wild life fund for natural collaboration का with central and state government. It can not be engaged in any other duty unless it involves the protection of rhinos, यानी कि केवल केवल राइनोस के ऊपर ये काम करेगी और कोई भी चीज के अंदर ये एंगेज नहीं करी जा सकती है। जैसे हम टीचरों को इलेक्शन ड्यूटी के ऊपर लगा देते हैं, वैसे special rhino special rhino task force को कोई और काम नहीं दे देंगे, इनका काम केवल केवल राइनो को प्रोटेक्ट करना रहने वाला है, ऐसा आपको सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है। इंडिया जैसे कंट्री के अंदर सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट होता है क्या, आप सोच समझ के बता दीजिए। जो भी आपका आंसर उसे लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों। आंसर इस क्वेश्चन का है बी। मैंने आपको बहुत उकसाने की कोशिश करी है, बहुत आपको मैंने मतलब जो है प्रोवोक करने की कोशिश करी टीचरों को एग्जाम्पल दे देकर, बट सेकंड स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है। अगर आप जानते हैं कि किसका इनिशिएटिव है, कौन सी एजेंसी इसके अंदर इन्वॉल्व है, तो आप टाइप करके बता दीजिए, राइट। तो देख लीजिए, how rhino dung offers clues on health and natural death के बारे में क्वेश्चन अपना आर्टिकल छपा था इंडियन एक्सप्रेस के अंदर, राइट। कंजर्वेशन एफर्ट्स की बात करी गई थी one horn rhino population India के अंदर, उसी के अंदर आया था बात स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स के बारे में, जो कि एक स्पेशल फोर्स है जिसका केवल एक ऑब्जेक्टिव है कि वन हॉर्न राइनो को प्रोटेक्ट करना है, उसे कोई भी और प्रकार की ड्यूटी के अंदर नहीं लेकर आया जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ केवल और केवल प्रोटेक्शन ऑफ राइनो के लिए उसे यूज करा जा सकता है। ये स्क्वाड को रेज करा गया in collaboration central and state government और ये एनटीसीए का इनिशिएटिव है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का इनिशिएटिव है। पहली बार डेडिकेटेड फोर्स लॉन्च करी गई है ताकि राइनो पोचिंग को रोका जा सके। काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर इसे काम करवाया जाने वाला है। सारा सारा डिटेल आपको यहां पर दे रखा है, पूरी पूरी बात आपको राइनो के बारे में बता रखी है।
Why such project important आपको समझा रखा है कि rhinos also use natural, rhino also die of natural causes, ठीक है, वो सब स्टडी करा गया है, हैबिटेट डिग्रेडेशन बचेगा, राइट। ये सारी सारी चीजें आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करके दे दी गई है रिगार्डिंग राइनो। इसी पॉइंट के ऊपर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों कि अभी मैंने कुछ दिनों पहले आपको पूछा था कि जो हमारी फौना है उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए, उन्हें प्रिजर्व करने के लिए क्या प्रकार के भारत सरकार के द्वारा स्टेप्स लिए गए हैं, तो छह सात स्टेप्स आपने मेरे को कमेंट करके बताए थे। उन्हीं छह सात स्टेप्स के अंदर अगर ये एक पॉइंट आपने नहीं ऐड करा था तो अब ऐड कर लीजिए कि एक स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स को एस्टेब्लिश करा गया है जो राइनो को प्रोटेक्ट करेंगे। इसी के साथ साथ मैं आपको एक आइडिया पूछना चाहता हूं कि अगर इसी प्रकार की हम एक स्पेशल जंबो प्रोटेक्शन फोर्स बनाएं, यानी कि हमारे एलिफेंट्स के लिए कोई इस प्रकार की प्रोटेक्शन फोर्स बनाएं और उनके एलिफेंट्स की देखरेख के लिए उन्हें मतलब स्ट्रिक्टली प्रोवाइड करा जाए कि आप एलिफेंट हैबिटेट्स, एलिफेंट कॉरिडोर्स और मतलब जो ट्रेन क्रॉसिंग है और ये सारे सारे एलिफेंट्स को जो प्रॉब्लम होते हैं उनके एरियाज के अंदर, उसके ऊपर अगर इस प्रकार की फोर्स बनाई जाए तो लोकल एरिया के अंदर एम्प्लॉयमेंट भी होगा, एलिफेंट्स के जो हैबिटेट्स है उनकी भी सुधार होगी, सारी सारी चीज़ों के अंदर बायोडाइवर्सिटी के अंदर भी फायदा मिलेगा, कम्युनिटी का भी इन्वॉल्वमेंट होगा और सारी चीजों के अंदर अच्छा हो सकता है। तो क्या ये एक रेलेवेंट आइडिया आपको लग रहा है? इसके बारे में भी आप अपनी राय सोच के जरूर बताइएगा। क्वेश्चन बना के आपके सामने रखा था, आप देख सकते हैं कि पहला स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है बिकॉज एनटीसीए का इन्वॉल्वमेंट है and that is why the right answer to this question is B. दोस्तों अब समय आ गया है अच्छी बात करने का, और अच्छी बात यह है कि never regret a day in your life. Good days bring you happiness and bad days give you experience. ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों सोचना, क्योंकि हर इंसान की महत्वाकांक्षा होती है कि उसके लाइफ में केवल सक्सेस ही सक्सेस आ जाए, उसके लाइफ में केवल हैप्पीनेस ही हैप्पीनेस आ जाए, उसके लाइफ में केवल कंफर्ट ही कंफर्ट आ जाए, उसके लाइफ में केवल विक्ट्रीज ही विक्ट्रीज आ जाए। कोई भी ऐसा व्यक्ति दोस्तों दुनिया के अंदर एग्जिस्ट नहीं करता है जिसके लाइफ के अंदर ये सारी सारी केवल अच्छी ही अच्छी चीजें आ जाए। गुड के साथ बैड हमेशा रहने वाला है, बैड के साथ गुड हमेशा रहने वाला है। आपको आगे चलते रहना है, आपको लाइफ को आगे बढ़ाते रहना है। गुड डेज में हैप्पीनेस है, बहुत ही अच्छी बात है। बैड डेज के अंदर एक्सपीरियंस है, लर्निंग है, बहुत ही अच्छी बात है। वो एक्सपीरियंस और लर्निंग हमारे को काम आएगी ताकि वो जो बैड डेज है उनको हम बेटर तरीके से डील कर सके और गुड डेज के अंदर हम पहचान सके कि हाँ हमारा अपना कौन है, हमारा अपना कौन नहीं है, कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ गलत है। ये सारी अच्छी बातों को आपको याद रखना चाहिए एंड अपने लाइफ को थोड़ा सा मीनिंगफुल तरीके से और थोड़ा माइंडफुल तरीके से आपको जीने का प्रयास करना चाहिए। इस छोटी अच्छी बात के साथ मैं जो है इस लेक्चर को एंड करता हूं। Thank you very much, all the very best and जय हिंद।